तो आज हम समझेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट structures जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। जैसा आप लोग बोलते होंगे कि मैं अपनी टीम की बदौलत मैं अपने टास्क को पूरा कर सका, ठीक है, या आप ऐसे बोल सकते हैं अपनी कड़ी मेहनत की बदौलत हम इस गेम को जीत गए, या आप ऐसे ही बोल सकते हैं कि अच्छे मान मौसम की बदौलत मैं समय पर अपने ऑफिस पहुंच गया। ऐसे का जब आप बोलना चाहें तो कैसे बोलेंगे समझेंगे। नेक्स्ट अगर जो देखना चाहें, जब बोलना चाहें आप कि मैं सुबह जल्दी उठने की आदत डाल ली है, मैंने अपने, मैंने अप-, सुबह जल्दी उठने की आदत डाल ली है। या आप ऐसे बोल सकते हैं कि रिटायरमेंट के बाद मेरे पापा ने reading की आदत डाल दी है, डाल ली है, ठीक है। या आप ऐसे बोल सकते हैं, या आप ऐसे बोल सकते हैं उसने शराब का सहारा ले लिया है, सहारा लेना मतलब उसने आदत डाल ली है, ठीक है। या आप ऐसे भी बोल सकते हैं कुछ एग्जाम्पल ऐसे भी कि मैं अगले हफ्ते कानपुर जा रहा हूँ। ये हम लोग एक विशेष स्ट्रक्चर यूज करते हैं, यूज होता है एक। या आप ऐसे बोल सकते हैं मैं अगले हफ्ते कानपुर के लिए निकल रहा हूँ। तो ऐसे अगर जो आप सेंटेंस बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे हम समझते हैं। पहला एग्जाम्पल लिखा है I pass this competitive exam thanks to my hard work. यहाँ पर जो देखा जाए तो एक डिफरेंट चीज़ है thanks to. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अगर जो सिंपल से देखें किसी के कारण या किसी के बदौलत, इसका मतलब होता है। जैसे लिखा है आई पास, सबसे पहले इस-, इसका स्ट्रक्चर होगा तो सबसे पहले सेंटेंस हो जाएगा, सेंटेंस कोई भी हो सकता है, कैसा भी हो सकता है। उसके बाद हम लोग लाएंगे thanks to, ठीक है। इसके बाद आपका हो जाएगा समथिंग या समबडी, ठीक है, ये हो जाएगा। इसके हिसाब से हम लोग बनाते हैं। जैसे लिखा I pass this competitive exam thanks to my hard work, अपनी कड़ी मेहनत की बदौलत मैं इस कॉम्पिटिटिव एग्जाम को पास कर लिया, मैंने इस कॉम्पिटिटिव एग्जाम को पार-, पास कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट लिखा है आई मैनेज टू, नेक्स्ट लिखा है I manage to complete my this task thanks to my best team. मतलब मैं अच्छे, मैं अपनी अच्छी टीम की बदौलत इस मतलब, अ, टास्क को मैं पूरा कर लिया, मैंने पूरा कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट लिखा है जैसे third number, his father has taken to reading after his retirement. मतलब उसके क्या है, इसका सबसे पहले अगर देखा जाए टेकन टू का मतलब होता है, अब अकॉर्डिंग टू मतलब सेंटेंस के हिसाब से हम सब कुछ चेंज हो जाता है। यहाँ पर जैसे टेकन टू का यूज़ किया गया है तो कभी टुक का भी हो सकता है, टेक टू का भी यूज हो सकता है। इसका मतलब होता है आदत बना लेना या सहारा ले लेना किसी चीज़ का। जैसे लिखा है his father has taken to reading after his retire, मतलब उसके फादर क्या थे, उसके फादर रिटायर हो गए, मतलब उसके फादर जो हैं रिटायरमेंट के बाद उसके पापा ने क्या है reading की आदत डाल ली है, ठीक है, ये हो जाएगा। नेक्स्ट लिखा है तो इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा आपका subject plus helping verb plus take to plus noun या जीरेंट, ठीक है। वर्ब के साथ I N G जब लगा देते जीरेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट लिखा है they have taken to alcohol, उन्होंने क्या किया है, अल्कोहल को सहारा ले लिया है, ठीक है। नेक्स्ट लिखा है, लास्ट लिखा है I am off to Kanpur next week. तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो इसको हम लोग स्पोकन में यूज करते हैं, ये फॉर्मल नहीं है, स्पोकन में हम लोग यूज करते हैं, ये फॉर्मल नहीं है, तो इसको हम लोग ज़्यादातर स्पोकन में यूज करते हैं। तो इसका मतलब होता है कि, अ, जैसे बोल दिया जाए कि मैं अगले हफ्ते कहाँ जा रहा हूँ, कानपुर, ज-, जिसमें लिखा है next week I am go off to Kanpur next week, मैं अगले हफ्ते कानपुर जा रहा हूँ। तो यहाँ पे हम लोग यूज कर सकते हैं, ऐसे यूज कर सकते हैं। तो हमने कितने देखे, तीन स्ट्रक्चर हमने देखे। सबसे पहले हमने THANKS TO का देखा, दूसरा हमने TAKEN TO का देखा, तीसरा हमने देखा OFF TO। तो हमने तीन चीज़ें देखी। तो I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you, thank you this video.